अब खबरे विस्तार से किसी को यकीन नहीं हो रहा कि इरान के इशारे पर हिजबुला इतनी बड़ी जंग तैयारी कर रहा है हिजबुला का ऐसा वीडियो सामने आया है जिसने इस्रेल के होश उड़ा दिये हैं हिजबुला की मिसाइल सुरंग हमास की सुरंगों से चार गुना बड़ी और गहरी है जिसकी वज़ा से इस्रेली सेना उन्हें तबाह नहीं कर पा रही है खबर ये है कि इरान के सुप्रीम लीडर खामने ने हिजबुला को इशारा कर दिया है कि जमीन के नीचे से इस्रेल पर हमले शुरू कर दो इस आदेश के बाद से हिजबुला लगता डेड़ घंटे कर उत्तरी इस्रेल पर हमले करता रहा खामनेई का आदेश हिजबुला ने खोली मिसाइल सुरंग अब युद के मैदान में इस्रेल और कितने दिन टिक पाएगा ये सवाल इसलिए खड़ा हो गया है क्योंकि अब हमास अपनी आकरी जंग भी सुरंग से लड़ रहा है हिजबुला ने खाजा युद के दस महीने बाद पहली बार अपनी मिसाइल सुरंग इस्रेल के खिलाफ खोल दी है और इरान ने तो सुरंगों वाले बंकर से हजारों मिसाइले और रॉकेट इस्रेल पर एक साथ दागने के लिए तयार कर दिये है पिछले एक हफ़ते में अचानक इस्रेल बैक फुट पर नसर आने लगा है पीम नेतन्याहू और रक्षा मंत्री योग एलन के बीट जंग की रणनीती को लेकर तीखी बहस हो चुकी है ये सारा जंगी माहول साबिद करता है कि इस्रेयल धीरे धीरे जंग के दलदल में धस्ता जा रहा है चाहे घाजा युद्ध हो चाहे हिजबॉल्ला से युद्ध हो या फिर एरान से इस्रेयल की जंग हो अभी तक इस्रेल, हमास, हैजबॉला और इरान पर भारी परता नजर आ रहा था लेकिन पिछले 7 से 10 दिन से देखा जा रहा हैं कि हैजबॉला और हमास की तरफ से इस्रेल पर बेहद सटीक और घातक हमले किये गए हैं हैरानी की बात तो ये है कि इस बार इसरेली कमांडर्स भी ये मानने को मजबूर हुए है कि हमास और हिजबुल्ला मिसाईलों और रॉकेट से हमले कर रहे हैं इन खौफनाक हमलों के पीछे का एक ऐसा सच सामने आया है जिसमें इसरेल की वार टीम के होश फाक्ता कर दिया है पहली बार हिजबुल्ला ने दिखाई मिसाईल सुरंग जरा हिजबुल्ला के इस वीडियो को देखिए जहां एक विशाल सुरंग में हिजबुल्ला के खदरनाक लड़ा के घातक हतियारों से लैस दिखाई दे रहे हैं वीडियो में हिजबुल्ला के लड़ा के सुपर सोल्जर्स की तरह नजर आ रहे हैं हेजबुल्ला के सुरंगों के खास बात ये है कि ये लगभग दो मन्जिल उची है सुरंग में घातक मिसाइलें, रॉकेट भरे पड़े हैं बड़े बड़े ट्रकों पर सैक्डो मिसाइलें लदी हुई है चौकाने वाले हेजबुल्ला के वीडियो में नई इमाद चार सुरंग दिखाई गई है अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में ही जानती थी लेकिन पहली बार हेजबुल्ला ने घातक हत्यारों से लैस सुरंग दिखा कर इस्रैल और उनके सहयोग्यों के होश उड़ा दिये है दावा किया जा रहा है कि एरान के सुप्रीम लीडर खामनईई के कहने पर हेजबुल्ला ने इस्रैली सेना पर हमले देज कर दिये है ले मालूमात कून नहीन बाद ना हजज जवात मिश आमलीन नहीन शबाब यश्टगलो बेल जबहा खिदम अजाजए यानी बेरोफ भी खदम वाक्तो बेख जा पया जाज़ा बीटो भी तलाब दीलो भी खदम वाक्तो भीजा आजलीन वहाक़जादा वामलीन के नंबर दो टॉप कमांडर फुआज शुकर को इस्रेल ने बेरूत में जबरदस्थ हवाई हमले में मार डाला 31 जोलाई को हमास चीफ आनिया को इरान की राजधानी तेहरान में इस्रेली एजिंटों ने धमाका करके मार दिया इन दो हत्याओं के लगभग 20 दिन के अंदर इरान और हिजबुला ने इस्रेल का सर्वनाश करने के लिए ऐसी रणनीती बनाई है कि इस्रेल के टॉप कमांडर फी चक्रा गए है इरान के सुप्रीम लीडर खामनेई और हिजबुला चीफ हसन नसरला इस्रेल को उसी के अंदाज में मनोवैग्यानिक युद्ध में फजा रहे है जरा देखिए हिजबुला किस तरह से हमले इस्रेल पर लगातार आठ दिन से कर रहा है जरा इस एनिमेशन को देखिए हिजबुला इस सुवक्त उत्री इस्रेल पर जबरदस्थ हमले कर रहा है पहाडी इलाखों में मौझूद इस्रेली सेना के कमांड सेंटर और सैने ठिकानों पर हिजबुला ने कत्यूशा और कोरकान मिसाइलों से हमले शुरू किये है खुद इस्रेली सेना ने माना है कि हिजबुला सीरियल मिसाइल अटेक करने में जुटा है दावा किया गया है कि हेजबॉल्ला ने उत्तरी इसरेयल में सैनल ठीकानों पर लगातार 90 मिनट तक मिसाइले और रॉकेट से हमले किये हैं जिसकी वज़से इसरेयली सेना को भारी नुकसान पहुंचाने का दावा किया गया है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि हिजबुल्ला ऐसे रैपिड मिसाइल अटैक से इसरेल की एर डिफेंस कोड बी कोड करने में जुटा है इज़ा अश्वालत इसराइल अल्हर्प फी लुबनान फहादा यर्टबिट बिमस्तवा हाथी ल्हर्प सुरंग तो बंकर प्लान खौफ में इसरेल तीन सो दिन से ज्यादा की जंग में हमास हिजबुल्ला और इरान को इसरेल ने बायानक चोट पहुचाई है लेकिन तीन सो दिन की जंग में हमास हिजबुल्ला और इरान को समझ में आ गया है कि इसरेल को उसी जमीन पर उसके वार प्लान के जरिये हराया जा सकता है इन तीन तस्वीरों से पूरा प्लान समझ लीजे हमास के पास इतनी सादा सुरंगे थी जो तीन सो किलोमेटर दूरी तै कर सकती है इसरेल ने लगबग 90% हमास सुरंगे तबाह कर दी है लेकिन अभी भी हमास 10% सुरंगों के जरिये इसरेल पर गातक हमले कर रहा है ठीक उसी तरज पर हिजबुल्ला ने अपनी मिसाइल सुरंगों को इसरेल पर हमला करने के लिए खोल दिया है जबकि इरान ने अपने बंकर में रखी हजारों मिसाइलों को एक साथ इस्रेल पर हमला करने के लिए तयार कर दिया है अब आप अन्वान लगाईए कि अगर हमास हिज्बुल्ला और इरान मिलकर सोरंगों और बंकरों से एक साथ मिसाइल और रॉकेट से इस्रेली सेने चेकानों और शहरों पर हमले कर दें तो इस्रेल इतने भीशन हमले को कैसे रोख पाएगा बेशक इस्रेली सेना के टॉप कमांडर दाबा करें कि वो हमास, हेजबुला और एरान के हमलों से नपट लेंगे लेकिन जिस तरह की तैयारी हेजबुला ने की है वो हैरान करने वाली है हेजबुला ने ये वीडियो ऐसे समय में जारी किया है जब उसने अपने टॉप कमांडर की मौत का बदला लेने के लिए इस्रेल के खिलाब जवाबी कार्यवाई करने का ऐलान किया है इरान समर्थित लेबनान के चरमपंथी समू हेजबुला ने शुक्रवार यानि 16 अगस्त को ये वीडियो जारी किया है हिजबुला के दरब से जारी किये गए वीडियो क्लिप में विशाल सोरंगे दिखाई गई है ये इतनी बड़ी हैं कि इनके अंदर ट्रक आसानी से गुजर सकते हैं सोरंगे कम्प्यूटर और बिजली से लैस हैं इनमें मिसाइल से लदे ट्रकों को एक के बाद एक चलते हुए देखा जा सकता है हिजबुला ने जो वीडियो जारी किया है उसकी शुरुआत एक बड़ी सोरंग से होती है जिसमें बाइक सवार हिजबुला लड़ा के आते हैं इसके बाद वीडियो आगे बढ़ता है जिसमें बाइक सवार आगे चलते हैं और उनके पीछे मिसाइल लॉंचर से लास्ट ट्रक बढ़ते हैं पूरी सुरंग में लाइटें लगी हुई हैं एक के बाद एक ट्रक बुजरते हैं इस दोरान मुख्य सुरंग से जुड़ी कई दूसरी सुरंगे दिखाई देती हैं ट्रक एक जगह रुकता है वो जमीन के ओपर खुलती है यहां लॉंचर तयार होकर जमीन के बाहर की ओर न पूला का दाबा है कि इन सुरंगों से मिसाइल हमला करके वो दुश्मन के हर इलाके तक पहुंच सकता है वीडियो में दिखा गया है कि ट्रक बुलेट